हलो फ्रेंद्स, वेलकम टू मैं चानल, दिस इस मेगना, तो आज है साटरडे और मैं और पनव जा रहे हैं एक एक एग्जविशन पे टाइम स्पेंट करने और कुछ पसंद आएगा तो ले भी लेंगे, तो चलिए देखते हैं बताओ हमनों कहां पर आए हैं? यहां पर हाथ मत लगाओ वाल्स में, बोला हम लोग कहां पर आए हैं, कहां पर आए हैं, तो अभी हम लोग अंदर जा रहे हैं, तो चलिए अंदर जाके देखते हैं, क्या-क्या सामान है, क्या-क्या नहीं है, यहां पर एग्जविशन में मैं नॉर्मली आती रहती हूँ, क् कि यहाँ पर तरह तरह का सामान का एक्जिवेशन लगता है तो मुझे ऐसे भी विंडू शॉपिंग करना बहुत पसंद है तो मैं यहाँ पर नॉर्मली आती रहती हूं कि यहाँ एक बड़ दिखाई ना कि यहाँ एक बड़ दिखाई ना कि यह वाला एक बड़ दिखाईए ना ख़़कर कि यहाँ से निकल की बहारे खाने पीने का स्टॉल है वहाँ पर आच चुके है क्योंकि भूक लग गया है तो यहाँ से थोरा बहुत कुछ ले लेते हैं अभी हम लोग का थोड़ा बहुत कुछ खडीर ना हो गया अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे है नानी हाउस जा रहे है बनव के तो बस गारी का ही वेट कर रहे है और यह है मेरी मम्मी आप लोग को देख रही है और यह है मेरे पापा यह अभी पनव के साथ खेल रहे हैं और हम लोग अभी आ गए हैं पनव के नानी हाउस और यहाँ पर हम लोग अभी शायद शाम तक रहेंगे और अभी मैं आप लोग को वो चीज दिछा देती हूँ यह चीज मैने खडीजा है लेखिए यह अभी विंटर टाइम है तो मुझे लगा कि यह मैं टो ले लू तो यह विंटर के लिए अच्छा है और स्टोल मुझे जादा सूट नहीं करता है क्यूंकि नॉर्मली मैं पनफ के साथ निकलती हुए तो हाथ में मेरा कोई बैग या कुछ रहता है तो फिर स्टो पनफ को समाले फिर वो दिक्कत हो जाता है तो इसलिए मैंने इस स्टाइल का लिया है विंटर्स के लिए वही मैं आपको दिखाना चाहती है कि देख लीजिए डिजाइन इसका इस तरह का है और यह देखिए फ्रेंस पनफ अभी भी सो रहा है मैं उसको कितना गुला रही ह रुखने का मन्त मुझे भी कर रहा है आज पर मैं आज नहीं रुखूंगी फिर कभी एक दिन आखे रुखूंगी और उस दिर मेरे सारी गरवालों से मैं बात करने वाली हूं आप लोग को दिखाने वाली हूं और आप लोगों से भी बात कराऊंगी promise घर पौज के और डिनर कर रहे हैं यह पूरी सबजी मेरी मम्मी मुझे बनवा के दी थी तो ही मैं खा रहे हूं और अभी हम लोग आगे हैं साउथ सिटी मॉल यहां पर मूवी देखने हैं अन्तम और आज है संडे तो अभी हम लोग मूवी देखने हैं मेरान मुदित और पैनव भी आने के लिए जड़ कर रहा था पर उसको ला नहीं सकती क्योंकि मूवी ओल में वह बैठे का नहीं और बच्चे अलाउड नहीं है तो उसको घड़ पे ही रख के आई हूँ और अभी इंटर्वल का टाइम है इंटर्वल हो गया है और देखिए सीट्स अल्मोस्ट पूरा ही खाली है पूरे हॉल में हम लोग खाली चार पाजन फैमिलीज ही थे बाकी पूरा हॉल खाली पड़ा हुआ है और मुवी हॉल से निकरके हम लोग अभी जा रहे है पार्किंग लॉट में वहां पर गारी पार्ट किया हुआ है तो गारी लेने जा रहे है और अभी हम लोग लंच करने एक रेस्टरेंट में आ चुके हैं यह एक नया रेस्टरेंट खुला है यहाँ पर तो यहाँ पर हम लोग आ गये हैं लंच करने तो अभी हम लोग गूवी देखके और लंच करके घर वापस आ गये हैं तो यह था मेरा कल के व्लॉग का कंटिनुएशन जो कि मैं अभी तक कंटिनू कर रही थी तो आप लोगों को अगर मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजेगा और आज का यह व्लॉग मैं यहाँ पर ही एंट करती हूँ तो फिर से मिलते हैं, एक नहीं व्लॉग के साथ, नहीं स्टी, तो अभी मैं इजाज़त चाहूँगे आप लोगों से, बाइ बाइ, थांक्यू पर वाचिशिज मैं वीडियों, थांक्स, टेख केर, बाइ,